हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन की करी। ये देखिए, मैंने ले लिया है एक कटोरी से थोड़ा सा कम बेसन। मेरी बड़ी कटोरी है तो मैंने थोड़ा कम लिया है, नहीं तो मैंने एक कटोरी का मेजरमेंट है ये। देखिए, ये ले लिया है मैंने पानी। पानी से इसे अच्छी तरीके से इसमें लम्स ना रह जाए, इसे मिला लेते हैं और उसके बाद डाल लेते हैं हम इसमें baking powder. Baking powder इसलिए डाला जाता है ताकि हम इसकी बेसन की करी बना रहे हैं तो ये फुली फुली बनेगी। ये देखिए, इसमें डाल लिया है मैंने जीरा, आप देख सकते हैं। ऊपर से डाल लिया है मैंने इसमें थोड़ा सा नमक। इसी के साथ डाल लेते हैं हम अदरक का पेस्ट, हरी मिर्च, हरा धनिया पत्ता और इसे मिलाकर इसे अच्छी तरीके से मिलाएँगे हम। ये देखिए, इसमें बेसन की कोई भी गांठें ना रह जाएँ, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अच्छी तरीके से इसे मिला लेना है। ये देखिए, इसमें अब हमारी कोई भी बेसन की गांठें नहीं है और इसे छोड़ देते हैं पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर। ये देखिए, इतने हम तैयारी कर लेते हैं अपनी बेसन करी की। ये देखिए, मैंने कढ़ाई ले ली और कढ़ाई में डाल लिया है मैंने ये तेल डाला हुआ है, सरसों का तेल है। ये देखिए, ऊपर से डाल लिया है मैंने एक चम्मच जीरा। इसी के साथ डाल लेते हैं हम हींग। ये देखिए, हींग का बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त स्वाद आता है। ऊपर से डाल लिया है काटा हुआ मैंने लहसुन। इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद डालेंगे प्याज। प्याज को मैंने लंबी लंबी स्लाइस में काटा हुआ है। ये देखिए, इन्हें भी हम ज़्यादा देर तक नहीं इन्हें भूनना है, बस इनका कच्चापन ख़त्म करना है। हल्का सा इनका ब्राउन कलर आ जाएगा, इतना ही हमें इसे भूनना है। ये देखिए, हमारा हल्का सा प्याज का कलर ब्राउन हो चुका है, आप देख रहे हैं। इसी के साथ अब क्या करना है हमें, हमने जो टमाटर डाले हुए हैं उसी को हम इसमें डालेंगे। ये देखिए, अब हमारा जो है टमाटर को डालने का, ये देखिए हम अपने टमाटर को डाल लेते हैं इसमें। और जो मैंने इसमें काटी हुई है शिमला मिर्च, मैंने इसमें एक शिमला मिर्च काटी हुई है इसके टेस्ट को और भी अच्छा बनाने के लिए। ये देखिए, इसी के साथ जाएगी हमारी लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। इसी के साथ जा रहा है हमारा नमक। नमक आपको स्वाद अनुसार डालना है। ये देखिए, इन सारे मसालों को डालने के बाद इसे हम मिला लेते हैं अच्छी तरीके से। हल्दी का कच्चापन ख़त्म करने तक हम इसे थोड़ा मिला लेते हैं। ये देखिए, इसमें डाल लिया मैंने हरी मिर्च काटी हुई। इसमें मैंने एक हरी मिर्च डाली हुई है क्योंकि ये मेरी मिर्च थोड़ी तीखी है, आपकी अगर कम है तो आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। उसमें डाल लिया है मैंने एक कप पानी। इसे पानी को इसलिए डाला है जो हमारी सब्जियां हैं वो अच्छी तरीके से गल जाएंगी और इसे हम सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ते हैं। देखिए, दो से तीन मिनट हो चुकी हैं और हमारी सब्जी गल भी गई हैं। और इसमें डाल लिया मैंने चार चम्मच, ये मैंने डाली हुई है दही। इससे इसका बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है। देखो, इसे डालने के बाद इसे हम अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। देखिए हमारी जो दही है वो अच्छी तरीके से मिल चुकी है और इसे हम दो मिनट के लिए छोड़ देते हैं। देखिए दो मिनट के बाद हमारी जो सब्जियों का कलर है वो इस तरीके का आ जाएगा। आप देख सकते हैं सारी सब्ज़ियाँ हमारी गल भी चुकी हैं। इसी टाइम हम डालेंगे इसमें आधी कटोरी पानी। पानी को डाल लेते हैं अच्छी तरीके से और मिला भी लेते हैं ताकि हमारी सारी सब्जियों में मिल जाए। और ये जो हमने बेसन का पेस्ट बनाकर रखा हुआ है, अब हम इसे इसमें डालेंगे। ये एक बहुत ही सीक्रेट तरीका है, ये देखिए। इसे डालने के बाद जो हमने बेसन का अपना पेस्ट डाला है, इसे हमें बिल्कुल भी चलाना नहीं है। जैसे हमने डाला है उसी तरीके से हमें बिल्कुल लो टू मीडियम गैस पर इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है। ये देखिए, पाँच मिनट के बाद हम इसे चेक करते हैं तो देख सकते हैं हमारी बेसन की करी बिल्कुल अंडे की करी की तरह बनकर तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं। आप जब बेसन की करी बनाकर इस तरीके से खाएँगे तो आप अंडे की करी खाना ही भूल जाएँगे। इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आता है, आप देख सकते हैं। इसमें इसी तरीके के लम्स आए हुए हैं, मैं भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए ये देखिए, इस तरीके के लम्स आए हुए हैं, देख सकते हैं आप। और ये जो मैंने आपको बेसन की करी बनाकर दिखाई है, आप ज़रूर बताइए, बनाइए और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको कैसी लगी। चलिए तो अब इसे हम सर्व कर लेते हैं दोस्तों। मैंने ले ली है एक प्लेट और प्लेट में मैं दिखा देती हूँ। देखिए आपको, अब आपको बहुत ही अच्छा कलर लग रहा होगा क्योंकि तब मैंने बनाई थी तो उसमें थोड़ी भाप आ रही थी। ये देखिए, ऊपर से डाल लेते हैं हम इसमें धनिया पत्ता। और ये देखिए, हम डाल रहे हैं इसमें चाट पाउडर। चाट पाउडर डालने के बाद इसका स्वाद और भी ज़बरदस्त हो जाएगा। देखिए, ये बनकर तैयार हो चुकी है हमारी बेसन करी। दोस्तों, वीडियो पसंद आती है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।